नमस्ते जी, धहरेवान हीलिंग साइनसे मैं हूँ धहरेवान, आपका अपना हीलिंग मास्टर दोस्तों आग्या चकर पर ये 5 बात ध्याय है पिछले 4 अध्यायों में हमने आग्या चकर से जोड़े बहुत ही गहरी बातों को समझा आग्या चक्र क्या होते हैं, आग्या चक्र में क्या करना होता है, कैसे खान पान को ग्रहन करना होता है, पैनल लेंड क्या होता है, मेरे अपने और योगियों के अनुभाव क्या कहते हैं, इन सारी बातों पर चर्चा हो चुकी है आज मैं आपको कुछ दिश्टी से जुड़ी हुई मुद्राओं के बारे में बताऊँगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टन होती है अग्या चक्रक पर जब हम काम कर रहे होते हैं तो हमारा सारा ध्यान तकरिबन पूरे दिन हमारे इस मस्तक पर ही होता है जहां हम तिलक करते है इसे कुछ ऐसे समझी है कि आप अपनी नाक किसी इस से एक रिखा क्षिश लीजिए और अपने कान किसी इस से एक रिखा क्षिश लीजिए अब वह रिखा जहां अंदर में एक imaginary आप देखे जो रिखा जहां तकराती है, वहाँपर जो केंदर होता है, उसे हैं आध्याचकर का केंदर मांता हैं, पैनल ग्लाइन्ड भी वही होता है, जैसकि हम जानते थे कि पैनल ग्लाइन्ड को ही हम आध्याचकर का फिसिकल फॉर्म समझते हैं, और ऐसा है भी बहुत सारे योगियों ने अपने नुबहों में ये साथ जा किया है कि पैनल ग्लेंड ही आग्या चक्र का फिजिकल फॉर्म है अई समझते हैं एक ऐसी मुद्रा को जिसे करके हम आग्या चक्र पर सारा ध्यान सारी उर्चा को किंद्रित कर पाते हैं और वो है शामभावी मुद्रा शामभावी मुद्रा में हम अपने दोनों आखों की इस काले हिस्से को जिसे हम मनी कहते हैं इस मनी को हम अपनी आग्या चक्र पर किंद्रित करते हैं त्रिकोन की तरह, जैसे कि ये देखे, देख पा रहे हैं आप, तो ये जब प्रक्रिया हम करते हैं, ये चलती हुई गाड़ी में नहीं करेंगे, कभी भी ऐसा चलते हैं नहीं करेंगे, किसी भी अस्वरच जगा पर नहीं करेंगे, क्योंकि इसको करने के बाद एक मिथली आत हम हाई हो जाते हैं और समझने की शम्ताथ हो इदर के लिए चले जाते हैं तो ये प्रॉपर आसन लगाकर पढ़ायाम करने के बाद इस योग का भ्यास करें जो कि इंस्टेंटली आपकी सारी उर्जा को केंद्रित करके अग्या चकर पहुँचा देगी शम्भावी मुद्रा करने के बाद तुरंथ ही नाशी कागर दिष्टी योग करना है मतलब कि ये जो अभी हम ऐसे थे तुरंथ उसे ऐसे लाना है हमारे ना किसिद्ध पे दोनों मणियों को ना किसिद्ध पे लगाना है बगवान शीव को जो भी हिंदू दियो दियो ताका आप मुड़ती देखेंगे जब भी उनको ध्यान के मुद्रा में देखेंगे तो आप ऐसे ही देखेंगे उनकी आखे पूरी बंद नहीं होती है वह आके आदी खुली होती है और ये मणिया दोनों ना किसिद्ध पर होती है नासी कागर दिष्टी योग मुद्रा इसका न करना नहीं ऐसी जगह पर ही इसका अभ्यास करना जहां आप सुरक्षित हो एक ऐसा कमरा जहां शांती हो जहां आप हो और आपकी गुरू हो अब गुरू फिजिकल फॉर्म में ना भी हो तो भी आप उनके चेतना को बुला सकते हैं जिने भी आप गुरू मानते हैं साइं को बाबा को गुरु मानते हैं जो भी जितने भी भगवान श्री कृष्ण को गुरु मानते हैं जो भी भगवान आप परमात्मा सुरूप में देखते हैं आप उन्हें गुरु सुरूप में सुविकार कर सकते हैं या कोई ऐसे गुरु जिने आप बच्पान से जानते हो या किस किसी से दिख्षा ली हो या किसी से रेकी हिलिंग की का अट्यूनमेंट लिया हो लामा फेरा का अट्यूनमेंट लिया हो ऐसे किसी भी गूरू को आप इमेजनेरी फॉर्म में उनकी चेतना को बुला सकते हैं और उनके उपस्तिती में ही ऐसे योग का भ्यास करें क्योंकि बड़ी बात है और आप ये प्रयास कर रहें यही आपके लिए बहुत महान काम है मैं आप सबको हाँ जोड़कर नमन करता हूं कि आप लोगों ने इस रास्ते पर अपनी शमता को अजमाने के लिए संकल्प लिया है और आप में इसे जदातर लोग सफल भी होंगे और जो नह करते हैं ध्यान रखना दोस्तों अग्या चक्र एक घोड़ा है ऐसे मान लीजे कि वह एक जंगली घोड़ा है जिसे हमें साधना है जिसे हमें काबू में करना है जैसे हम आग्या चक्र को काबू में करते हैं हमारी शमता है हमारी यह पूरी आभा है एक दम से बदल जाएग दुनिया ग्वालों को clear दिखेगा लोगों को clear दिखेगा और इस वज़ा से ही क्योंकि आप आगया चक्रों पर प्रयोग करते आ रहे हैं हमेशा से तो ये जगा बहुत ही vulnerable हो जाएगा ये क्योंकि हमेशा काम कर रहा है तो ये किसी भी negativity का शिकार भी हो सकता है किसी और कोई ऐसा इनसान जो बूरे नियत से है कोई ऐसा इनसान जिसने बूरे नियत से आगया चक्रों को जगलित कर रखा हुआ है और वो आपको देखके पहचान जागा कि आप अपने आगया चक्रों पर काम कर रहे हैं तो वो आपकी उरजा को च्छिनने के लिए आपके उपर आपकी उर्जा को छिनने के लिए आपके आगया चकर से करेट हो करके आपसे कोई भी चीजें कर सकता है या करा सकता है क्योंकि जो नए साधक होते हैं उनके पास बहुत जादा उर्जा होते ही है बहुत जादा उनके पास शमता होती है लेकिन वो शमताओं को थामना नहीं जानते हैं और जो पुराने साधक होते हैं वो अपने सारी शमताओं का इस्तमार करना जान चुके हैं इसलिए उन्हें औ पचेंगे क्योंकि अभी आपको नहीं आता है कि आगया चगरों की उर्जा को कैसे अपने अंदर कैद रखें कैसे अपने अंदर धारन करके रखें हुए हैं यह तो यह जब भी आप किसी को टच करेंगे आपकी उर्जा सीधें उन तक चली जाएगी और आप एक दम से ड्रे कान वीडियो भी बनाऊंगा इसकी जस्ट अबाद आपको इन दोनों मुद्राओं का प्रयोग कैसे करते हैं करके मैं दिखाओंगा उस पर एक मेडिटेशन भी बनाऊंगा तो अग्या चेकर के इस यात्रा में जुड़े रहें और अपना अभ्यास करते रहें मिलते हैं आ करते हैं